नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Mahindra CIE Automotive Limited के क्वार्टरली Results के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं Results को। यहाँ पर रिजल्ट है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर में जो कॉलम दिया गया है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं third number point total income की। सितंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की इनकम थी बीस हजार नौ सौ अस्सी दशमलव नौ तीन मिलियन की। जून 22 क्वार्टर में ये हुई सत्ताईस हजार चार सौ अट्ठाईस दशमलव छह दो मिलियन की और सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई सत्ताईस हजार तीन सौ उनहत्तर दशमलव पाँच जीरो मिलियन की। तो टोटल इनकम को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इनकम 30% बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इनकम में कमी होते हुए दिखाई देती है। अब हम देखेंगे एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर 21 क्वार्टर में उन्नीस हजार एक सौ नवासी दशमलव छह तीन मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस थे। जून 22 क्वार्टर में चौबीस हजार नौ सौ पैंसठ दशमलव जीरो आठ मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में पच्चीस हजार सौ दशमलव चार चार मिलियन के टोटल एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 31% की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे सिर्फ 1% की एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए नजर आती है। अब हम बात करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो देखते हैं seventh number point profit before exceptional item and tax को। सितंबर 21 क्वार्टर में एक हजार सात सौ इक्यानवे दशमलव तीन एक मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में दो हजार चार सौ चौहत्तर दशमलव आठ दो मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में दो हजार दो सौ बहत्तर दशमलव जीरो छह मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में 27% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कमी होते हुए नजर आती है। अब हम देखेंगे 13 नंबर पॉइंट को, प्रॉफिट फॉर द पीरियड को। सबसे नीचे दिए गए हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट। तो सितंबर 21 क्वार्टर में एक हजार छह सौ तिरसठ दशमलव दो चार मिलियन के नेट प्रॉफिट थे जून बाईस क्वार्टर में एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी दशमलव पाँच जीरो मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर बाईस क्वार्टर में एक हज़ार सात सौ तेरह दशमलव छः सात मिलियन के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर इक्कीस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में, तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर में तीन प्रतिशत की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जून बाईस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बढ़े हैं जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में घटे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स को देखें तो हमें कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस बेहतर होते हुए दिखाई दे रहा है। ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट में सिर्फ तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। रिजल्ट ठीक आए हैं। धन्यवाद।